हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि CBSE and ICSE 2020 के जो Class 10 और 12 के एग्ज़ाम होने वाले थे के लिए आज फाइनल एक डिसीज़न आया है बोर्ड के तरफ से कि एग्ज़ाम नहीं होंगे। ये एग्ज़ाम भी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको जल्द मिल जाएगा, लेकिन ये खबर मिल रहा है कि ये 10 और 12 एग्ज़ाम कैंसिल किया जा रहा है। CBSE ने पहले कैंसिल किया था, कैंसिल किया इस एग्ज़ाम को, ठीक है, due to the pandemic of corona virus Covid 19 के कारण। तो इस पे जो रिज़ल्ट है वो इसी मंथ में result last three school board school examination पे बेस करके CBSE वाले आपका रिज़ल्ट इश्यू करेंगे। जो जो सब्जेक्ट नहीं हुए हैं साइंस के वो सब्जेक्ट और अदर सब्जेक्ट नहीं हुए उसके स्कूल बोर्ड स्कूल एग्जामिनेशन जो हुए हैं लास्ट थ्री उसके ऊपर बेस करके उनको मार्किंग दिया जाएगा। और अगर कोई स्टूडेंट सेटिस्फाई नहीं है तो वो बाद में फिर से वो पेपर के लिए एग्ज़ाम दे सकते हैं, ऐसा CBSE ने कहा है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। इसको देखते हुए CBSE को देखते हुए ICSE ने भी एग्ज़ाम को कैंसिल करने के तरफ ये किया है, ठीक है। तो ये भी कैंसिल हो सकता है, इसका ऑफिशियल अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है। लेकिन स्टेट बोर्ड के एग्ज़ाम, स्टेट बोर्ड के एग्ज़ाम का क्या होगा इसका भी अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो ये कंफर्म है कि आपका दिल्ली, महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु, ये इन जगह पे आपका एग्ज़ाम 10 और 12 का नहीं हो रहे हैं, ठीक है। जो भी जुलाई का डेट दिया गया वहाँ नहीं हो रहे। और इसके लिए सुप्रीम कोर्ट के तरफ से सेंट्रल गवर्नमेंट और CBSE को फ्रेश नोटिफिकेशन के लिए Class 12 एग्जामिनेशन के लिए क्लेरिफाई करने को कहा है, जो बहुत जल्द आपको मिल जाएगा। तो इससे, इस बात से ये कंफर्म हो रहा है कि आपका एग्ज़ाम होने का चांस जो भी जुलाई में डेट है वो जुलाई में नहीं होगा, ठीक है। CBSE ने तो कंफर्म कर दिया है। तो जो स्टूडेंट इतने परेशान थे उनके लिए बहुत अच्छी खबर है, ठीक है। एक फाइनल डिसीज़न आ गया है, तो इससे घबराना नहीं है। तीन स्कूल, तीन एग्जामिनेशन में आपका जो मार्किंग होगा उस पर बेस करके आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो ये एक अच्छा न्यूज़ है। तो मैं दिखा दे रहा हूँ ये ऑफिशियल एक आर्टिकल जो आपका यहाँ पे, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये अपडेट आया है CBSE board class 10 and 12 examination, ठीक है। CBSE live updates when JEE main and NEET, NEET क्या और जेई के बारे में अभी तक इसका कोई अनाउंसमेंट नहीं आया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ अपडेट दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो अपडेट में देखिए ये छः बज के पाँच मिनट का अपडेट है इस आर्ट, इस न्यूज़ आर्टिकल में, that is states for CBSE to alter dates of pending class. अभी भी थोड़ा यहाँ पे कुछ स्टेट्स में ये चल रहे हैं कि स्टेट्स एग्जाम क्या होगा। तो CBSE to cancel class 10 and 12 board exam पाँच बजे का। तो ये खबर आपका करीब चार बजे के करीब आया कि CBSE आपका एग्ज़ाम हो सक नहीं लेंगे। तो इस पर मार्किंग सिस्टम जो होगा लास्ट थ्री board exam पे बेस करके इनका मार्किंग होगा, ठीक है।
तो अभी नीट का आना बाकी है, नीट के लिए भी कन्फ्यूजन लगे पर कन्फ्यूजन है कि केसेस राइज हो रहे हैं तो नीट और जेई का क्या होगा, तो स्टूडेंट थोड़ा परेशान है। लेकिन मैं यही बोलूँगा स्टूडेंट लोगों को कि आप अपना प्रिपरेशन कंटिन्यू करते रहिए, ये, ये नीट और जेई तो होगा ही, लेकिन थोड़ा सा डिले हो रहा है, ठीक है, ड्यू टू दिस Pandemic, तो इसके लिए घबराना नहीं है, अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। और अगर कोई आपको प्रॉब्लम हो, नॉर्मली आपका नीट का और जेई का मैं बता दूं, यहाँ पे नीट के लिए आपका जो डेट दिया गया है, आपका सबसे पहले जेई का बता दूं, जेई के लिए जो डेट है मेरा एग्ज़ाम का वो 18 जुलाई से, जो कंप्यूटर बेस है 18 जुलाई टू आपका 18 से 23 जुलाई के बीच में करवाए जाएंगे, ऐसा है। लेकिन और नीट के लिए जो डेट दिया गया है वो है ट्वेंटी सिक्स ऑफ जुलाई, ठीक है, एक ही दिन में होगा। तो इसमें अराउंड कई लाख स्टूडेंट, थर्टी लाख स्टूडेंट बैठने वाले हैं, तो इसको देखते हुए, सेफ्टी को देखते हुए हो सकता है कि ये एग्ज़ाम भी पोस्टपोन हो, ठीक है। तो ये आज और एक दो दिन में फाइनल हो जाएंगे, अभी तक इस पर डिसीजन पेंडिंग है, ठीक है। तो CBSE और ICSE वाले क्लास इलेवन ट्वेल्व वाले फर्दर जो एग्ज़ाम आने वाले हैं उसके लिए अच्छे से तैयारी करें। ट्वेल्व के लिए बहुत सारे अभी बोर्ड, board exam का अगर रिजल्ट आ रहा है तो नीट और जेई उनके पास बहुत अच्छा ऑप्शन है, नीट और जेई के लिए प्रिपरेशन करें, ठीक है। टेन वाले इलेवन के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दे पूरे अच्छे से, घर में पढ़े, ठीक है। ऑनलाइन अगर क्लासेस हो रहे हैं तो ऑनलाइन क्लासेस करें। अगर हम लोग का uniqueclasses का हेल्प लगे तो हमारा चैनल है uniqueclasses, YouTube dot com slash uniqueclasseslive, आप इसको सब्सक्राइब अगर कर लेते हैं तो आपको फ्री लाइव क्लासेस के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। तो थैंक यू फॉर लिसनिंग। तो अगर आप चैनल पे नए हैं और अगर आप क्लास करना चाहते हैं और हमारे डॉक्टर अली सर और उनके टीम के साथ कांटेक्ट में रहना चाहते हैं, टिप्स शेयर करवाना चाहते हैं, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। थैंक।